दोस्तों नमस्कार, स्वागत है आप सभी का Golden Pathshala में। प्यारे बच्चों, आज की इस वीडियो में कक्षा सात के विद्यार्थियों के लिए विज्ञान का संपूर्ण प्रश्न पत्र हल करेंगे। आप सभी लोग वीडियो को लास्ट तक बिना स्किप किए हुए जरूर देखेगा। प्यारे बच्चों, इस प्रश्न पत्र में लिए गए सभी प्रश्न मोस्ट इम्पोर्टेंट हैं और आप लोग इनको जरूर तैयार करके जाइएगा। आइए देखते हैं, नोट दिया गया है, सभी प्रश्न करना अनिवार्य है। प्रश्नों के अंक उनके सम्मुख अंकित हैं। पहला प्रश्न है बहुविकल्पीय क्वेश्चन, इसमें आपके पांच बहुविकल्पी प्रश्न दिए गए हैं जिनका उत्तर आपको अपनी कॉपी पर लिखना है। तो का प्रश्न दिया गया है कि द्रव में ऊष्मा का संचरण होता है चालन द्वारा, संवहन द्वारा, विकिरण द्वारा या इनमें से कोई नहीं। तो इसका बच्चों सही आंसर हो जाएगा द्रव में ऊष्मा का संचरण संवहन विधि द्वारा होता है, बा ऑप्शन सही है। खा प्रश्न दिया गया है, कृंतक दांतों का कार्य है फाड़ने का, काटने का, पीसने का या चबाने का। तो सही आंसर बच्चों इसका हो जाएगा कृंतक दांतों का कार्य होता है काटने का। इसके बाद क्वेश्चन नंबर गा है, ध्वनि की चाल सबसे अधिक होती है ठोस में, द्रव में, गैस में या निर्वात में। तो सही आंसर हो जाएगा बच्चों ठोस में ध्वनि की चाल सर्वाधिक होती है, आ ऑप्शन आपका सही हो जाएगा। क्वेश्चन नंबर घा दिया गया है कि विषाणु जनित रोग है चेचक, पेचिस, प्लेग, डिप्थीरिया। तो इसका सही आंसर बच्चों आ ऑप्शन हो जाएगा, चेचक जो है ये विषाणु जनित रोग है, अर्थात विषाणु से होता है। क्वेश्चन नंबर अंगा है, इनमें से कौन जल के साथ तेजी से क्रिया करता है? सोडियम, कैल्शियम, मैग्नीशियम या लोहा। तो सही आंसर बच्चों है सोडियम, तो इसलिए सोडियम को मिट्टी के तेल में रखा जाता है। क्वेश्चन नंबर दो है, स्तंभ का को स्तंभ खा से मिलाइए, यानी खंड का को खंड खा से आपको मिलाना है, मिलान करना है, जिसके लिए पांच अंक आपको मिलेंगे। तो पहला देखो दिया गया है पत्ती, पत्ती को मिला दीजिए प्रकाश संश्लेषण से, क्योंकि पत्तियों के द्वारा ही प्रकाश संश्लेषण होता है। कुकुरमुत्ता ये मृतजीवी है, लाइकेन सहजीवी होता है, ड्रोसेरा एक कीटभक्षी पौधा है और जंतु विषमपोषी होते हैं। इस प्रकार से आप मिलान करना। इसके बाद क्वेश्चन नंबर तीन दिया गया है, निम्न कथनों के सम्मुख सही अथवा गलत का निशान लगाइए। तो चार अंक यहाँ से आपको मिलेंगे। और का देखो कथन दिया गया है, रेशम कीट के अंडे से प्यूपा निकलते हैं, तो ये आपका गलत है कथन। और खा दिया गया है, अवतल दर्पण से कभी आभासी प्रतिबिंब नहीं बनता, तो ये भी कथन गलत है। कठोर जल को पीने के लिए उपयोग में लाना चाहिए, ये कथन गलत दिया गया है। घर्षण द्वारा वस्तुओं को आकर्षित नहीं किया जा सकता, ये भी कथन गलत दिया गया है। तो इसमें सारे कथन जो है गलत दिए गए हैं। क्वेश्चन नंबर चार है, रिक्त स्थानों की पूर्ति कीजिए। चीनी गर्म करना परिवर्तन है, तो चीनी गर्म करना ये भौतिक परिवर्तन है, आपको यहाँ पे भौतिक भरना है, भौतिक परिवर्तन है चीनी को गर्म करना। ऊन सामान्यतः पालतू भेड़ों के त्वचीय बालों से प्राप्त किया जाता है, यहाँ पे लिखना है त्वचीय, त्वचीय बालों से प्राप्त किया जाता है। इसके बाद है क्वेश्चन नंबर गा, ड्रोसेरा एक पौधा है। तो ड्रोसेरा एक कीटभक्षी पौधा है। कैसा? कीटभक्षी पौधा। तो यहाँ पर जो है आपको लिख देना है कीटभक्षी। कहा दिया गया है जंग लोहे का क्या है? तो ऑक्साइड है। जंग लोहे का ऑक्साइड है। अंगा है ठोस कार्बन डाइऑक्साइड को शुष्क बर्फ कहा जाता है। शुष्क बर्फ, ठोस कार्बन डाइऑक्साइड को शुष्क बर्फ कहा जाता है। इसके बाद अतिलघुत्तरीय प्रश्न दिए गए हैं क्वेश्चन नंबर पाँच से लेकर नौ तक। प्रत्येक प्रश्न एक अंक का है। तो प्रश्न नंबर पाँच है, सीपीयू में कितने बटन होते हैं? तो सीपीयू में बच्चों दो बटन होते हैं, एक होता है पावर ऑन ऑफ वाला और दूसरा होता है रीसेट बटन। दो बटन आपके सीपीयू में पाए जाते हैं और सीपीयू को जो है कंप्यूटर का मस्तिष्क भी कहा जाता है। क्वेश्चन नंबर छः है, सरल मशीन किसे कहते हैं? इसकी परिभाषा आप लोग जो है अपने किताब से याद कर लीजिएगा। स्ट्रीट लाइट में प्रयोग किए जाने वाले दर्पण का नाम लिखिए। तो इसमें उत्तल दर्पण का प्रयोग किया जाता है स्ट्रीट लाइट में। पत्तियों में पाए जाने वाले हरे वर्णक को क्या कहते हैं? तो ये क्लोरोफिल कहा जाता है या पर्णहरिम आप ले सकते हो। हरित क्रांति क्या है? इसकी परिभाषा आप लोग किताब से याद कर लीजिएगा। इसके बाद लघुत्तरीय प्रश्न है तीन तीन नंबर में दस से लेकर तेरह तक। तो क्वेश्चन नंबर दस कहता है कि एच टू तथा टू एच में क्या अंतर है? झाड़ू, सरौता और कैंची किस प्रकार के उत्तोलक हैं? तो यहाँ पर देखो झाड़ू जो आपका है तीसरे प्रकार का उत्तोलक है, सरौता आपका जो है दूसरे प्रकार का उत्तोलक है और जो एक कैंची दिया गया है ये आपका प्रथम प्रकार का उत्तोलक दिया गया है। इसके बाद है क्वेश्चन नंबर बारह, पाँच कैलोरी कितने जूल के बराबर होता है? लैंगिक और अलैंगिक जनन में अंतर लिखिए। इसके बाद दीर्घोत्तरीय प्रश्न है जो दो दिए गए हैं, चौदह और पंद्रह। इसमें आपके अथवा भी दिए गए हैं। सूचक किसे कहते हैं, किन्हीं दो सूचकों के नाम बताए तथा अम्ल और क्षार का इन पर क्या प्रभाव पड़ता है लिखिए। तो इसमें सात अंक आपको मिलेंगे। काफ़ी लंबा प्रश्न है, आपको थोड़ा ज़्यादा लिखने पड़ेगा, कम से कम एक पेज में आंसर देना है। अथवा में दिया गया ससंजन तथा आसंजन बल में अंतर, तो चाहे आप ऊपर वाला करें फिर या अथवा वाला कर सकते हैं। क्वेश्चन नंबर पंद्रह है, यदि आपतित किरण व समतल दर्पण के बीच बनने वाला कोण साठ अंश है तो परावर्तन कोण का मान ज्ञात कीजिए अथवा हरे पौधे में प्रकाश संश्लेषण प्रक्रिया का वर्णन कीजिए। तो इनमें से कोई एक करना है, ठीक। तो इस प्रकार से ये बच्चों रहा कक्षा सात का विज्ञान का मॉडल पेपर।
और आशा है कि आप सभी का इस पेपर से बहुत कुछ देखने को मिलेगा। आप लोग इसके प्रश्नों को ज़रूर पढ़ के जाएं, साथ ही चैनल को सब्सक्राइब करके अवश्य रखें। आज की इस वीडियो में इतना ही, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए धन्यवाद। जय हिंद, वंदे मातरम।